हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों? आप सभी आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगा ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखे। बस इसी प्रार्थना के साथ आज के वीडियो की शुरुआत करता हूँ। बहुत खास वीडियो है, प्लीज इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में राधे राधे जरूर लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि वीडियो को शेयर करना ना भूले। देखिए स्क्रीन पर आपको दो शंख दिखाई दे रहे होंगे, फर्स्ट एंड सेकंड में से कोई जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करें उससे चूज कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे कि Tarot card की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से इस दिवाली पर आपको कितना पैसा मिलेगा, आखिर ईश्वर की तरफ से आपको क्या उपहार मिलने वाला है, इस दिवाली पर आपके कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है, क्या खास होने वाला है आपके जीवन में जो आपकी लाइफ को पूरी तरह से पलट कर रख देगा, और अभी क्या चल रहा है सब कुछ इस वीडियो में बताएँगे। प्लीज फर्स्ट नंबर जितने भी चूज कर है देख लेते हैं इस दिवाली पर आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है। देखिए सबसे पहले तो समस्याओं से अधिक परिस्थिति को आप अपने विचारों की वजह से कठिन बना रहे हैं। बहुत ज्यादा कठिन बनाने मतलब समस्या इतनी कठिन नहीं है आपके सामने जितना आपके विचारों की वजह से आपको लग रही है। अपने भावनाओं को दबाना, दबाए रखने की गलती आप हमेशा करते हैं। जो दिल में है उसे बोल दीजिए, छुपाने से कुछ नहीं होगा और समस्याएँ बढ़ती जाएगी। आप हमेशा अपने दिल में जो भी इच्छा है या जो भी बात है उसे दबाकर रखते हैं, जो आगे भी आपको दिक्कत देने वाली है। परिवार के लोगों के सामने अपनी समस्याओं को रखे या आपके लिए बहुत जरूरी है और अपने अपेक्षा के अनुसार उनका साथ आपको प्राप्त होगा। अधिकतर जिम्मेदारी आपको खुद निभानी है, तो इसके लिए तैयार भी रहे। गलत लोगों की संगत का असर आपके व्यक्तित्व जीवन पर नजर आ रहा है। पैसों से संबंधित नुकसान भी हो रहा है, इसके बारे में परिवार के लोगों को जरूर बताएँ। थोड़ा आप रिलैक्स फुल करेंगे, उसको सॉल्यूशन भी मिलेगा। अगर कोई निर्णय गलत हुआ है तो उसे सुधारने का मौका आपको जरूर मिलेगा। बिल्कुल टेंशन ना लें। अगर आपने लाइफ में कोई फैसला गलत ले लिया है जिससे आपको ज्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है तो बिल्कुल टेंशन ना लें। उसकी वजह से जो दुख आपको महसूस हो रहा है उसे बुक को खुद पर हावी ना होने दे। अपने विचारों को आप जैसे ही पॉजिटिव रखेंगे, हम आपके लाइफ में सब कुछ पॉजिटिव होता जाएगा। अभी देखिए इस दिवाली आपके साथ बहुत कुछ अच्छा होने वाला है, लेकिन वो आपके नेगेटिव है जो उसे अच्छे को आप तक पहुँचने नहीं दे रही है। तो सबसे पहले आपको अपने दिमाग से नेगेटिव को निकलना होगा, चाहे कितनी ही समस्या हो। आप अपने दिमाग में से नेगेटिव को निकल दीजिए। अब ये सोचे कि हमारी लाइफ में क्या पॉजिटिव हो सकता है। और जिस इंसान को ईश्वर पर भरोसा होता है, खुद की सोच पर, खुद के विचारों पर भरोसा होता है, जिसके हौसले बुलंद होते हैं, उसके साथ कभी कुछ गलत नहीं हो सकता, कभी कुछ बुरा नहीं हो सकता।
चाहे वो फैसला ले, कौन सा विलेज गलत भी ले, तो उसके मार्ग में रुकावट पैदा होंगे और वो फैसला लेने के लिए वह कहीं ना कहीं थोड़ा विचार करने लग जाओ। कुछ चीज ऑटोमेटिक हमारे साथ होती है। अगर हम पॉजिटिव सोचने लग जाते हैं और गलती से भी हमारे साथ अगर गलत होने वाला रहता है तो ईश्वर की तरफ से हमें संकेत मिलना शुरू हो जाते हैं। इस तरह से कनेक्शन हमारा बन जाता है। अपने जिम्मेदारी और अपेक्षाओं में संतुलन बनाना सीखें। आर्थिक पक्ष मजबूत बनाना आपके लिए बहुत जरूरी है। जिन कामों में आलस दिख रहा है उसके कारण बड़ा अवसर आपसे ना छोटे, इस बात का भी ध्यान रखें। जीवन में आगे बढ़ाने के लिए आपके द्वारा कोशिश से बधाई जा रही है, लेकिन विचारों के कारण क्षमता के अनुसार कम कर पाना संभव नहीं होगा। लोगों पर विश्वास रखने की आवश्यकता है, तभी एक दूसरे के साथ जुड़कर बड़े निर्णय लिए जा सकते हैं। अपनी अपेक्षाओं के अनुसार फल मिलने के बाद भी प्रसन्नता नहीं मिलेगी। बड़ा नाम प्राप्त करने के लिए प्रयत्न सफल होंगे, लेकिन नियमों का ध्यान रखने की जरूरत है। परिवार के लोगों की आपके लिए राखी अपेक्षाओं को भी आपको समझना होगा। आलोगांव का सर अपने ऊपर बिल्कुल कहेंगे, लोगों का कम है कहना। लेकिन अगर आप यह सोचेंगे कि लोग यह कह रहे हैं, वो कह रहे हैं, तो देखिए इस दिवाली आपके साथ बहुत अच्छा होने वाला है, बहुत अच्छी कंडीशन है, क्रिएट होने वाली है। तो बिल्कुल टेंशन ना लें, आपकी लाइफ में बहुत जल्दी खुशखबरी ए गई, लेकिन जरूरी है तो आपने आपको थोड़ा सा पॉजिटिव करें, थोड़ा अपने आप को फ्रेश रखिए, थोड़ा अपने आप को बिल्कुल एकांत में अच्छे से मैन लगा करके सोचे कि आखिर आपके साथ क्या हो रहा है, क्या प्रॉब्लम्स ए रही है, क्यों ए रही है, क्या अंदर अपने क्या कमी है जो इतनी दिक्कत है हमको ए रही थी ये चीज। थोड़ी जब तक हम सोचेंगे नहीं, जब तक इनका सॉल्यूशन पॉजिटिव होकर के नहीं निकलेंगे, तब तक आपको पूरी दुनिया ही नेगेटिव नजर आएगी। हमें किसी को भी नेगेटिव नहीं समझना है, किसी को भी नेगेटिव नहीं बोलना है, हमें खुद के अंदर परिवर्तन करना। जब तक हम खुद के अंदर परिवर्तन नहीं करेंगे, जब तक हम अपने आप में कुछ बदलाव नहीं करेंगे, जीवन हमें सब कुछ नेगेटिव दिखाई देगा। हमारी लाइफ में होता भी नेगेटिव हो, ठीक है ना, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, हमें सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव होना है और पॉजिटिव होकर ही सोचना है। इसके साथ एक चीज और बता दे दोस्तों के, इस दिवाली पर आपके फाइनेंशियल कंडीशन पूरी तरह से ठीक होने वाली है। आपका बिजनेस बहुत अच्छा चलने वाला है, बहुत प्रोग्रेस होने वाली है। आपकी नौकरी में, बिजनेस में, आपके भाग्य में, आपके फ्यूचर में बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट आपको इस दिवाली पर दिखेगा। आपका काफी अच्छा नेचर भी लोगों के बीच में प्रभावित होगा। काफी कुछ चेंज आपके अंदर जो बदलाव है उसको सम्मानित लोग करेंगे, समझेंगे, आपका रुतबा पड़ेगा, आपकी जो एक पकड़ है वो मजबूत होगी। मतलब बहुत अच्छा समय है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। Tarot card बता रहा है कि वो आपके जीवन में जो दुख था अभी तक वो खत्म हो चुका है।
अभी पंद्रह दिन से काफी कुछ चेंज आया है जीवन में और आगे भी और आने वाला है। मतलब बहुत अच्छा समय और आने वाला इस दिवाली आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं भगवान करें। ये दिवाली आपके घर से सारी दरिद्रता, सारी बुराइयां, सारी अशांति और जितने भी दुखी सब कुछ ले जाए और आपके घर में सुख समृद्धि और संप्रभुता देकर जाए। आपकी दिवाली बहुत अच्छी हो, इसी कामना के साथ हम आज के इस वीडियो को श्री राम देते हैं। दोस्तों, अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखें, स्वस्थ रहे। सत सेकंड नंबर की बात करें, अगर ये सेकंड नंबर जिसने भी चूज करा देख लेते हैं, उनके लिए इस दिवाली पर आखिर क्या संकेत है, यूनिवर्स की तरफ से क्या कुछ कहना चाहते हैं यूनिवर्स आपको। तो देखिए, व्यक्तिगत जीवन पर ध्यान देने की आपको बहुत ज्यादा जरूरत है। केवल अपनी भावनाओं पर ध्यान देने की वजह से परिवार के लोगों की समस्याओं को समझना आपके लिए कठिन होगा। यात्रा से संबंधित लिए गए निर्णय स्थगित करने पड़ सकते हैं। पैसों से वक्त का ठीक से इस्तेमाल करना आपको आ नहीं रहा है, वरना आपकी लाइफ में अभी तक वह सारी उपलब्धियां आपको मिल जाती जिसके आप हकदार हैं। काम में गति बढ़ाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। कहीं ना कहीं आप काम को बहुत धीरे से कर रहे हैं, बहुत ही धीमी गति से कर रहे हैं। अधूरा काम रह जाता है जिससे आपको नुकसान भी होता है। आलस आपके ऊपर बहुत ज्यादा हावी हो रहा है। दिनचर्या बहुत अस्त व्यस्त नजर आ रही है। न कोई उठने का टाइम फिक्स है, न कोई सोने का टाइम फिक्स है। करियर से संबंधित एक ही मार्ग चुन करके उसमें खुद को पारंगत करने की कोशिश करें, मतलब करियर को फोकस करने की कोशिश करें। करियर पर थोड़ा सा आपको मेंटली उसको समझना होगा। करियर को हमारे इंटरेस्ट को बढ़ाना होगा कि हमारा करियर क्या है, किस जगह हमें इंटरेस्ट है, क्या एबिलिटी हमारे अंदर, क्या योग्यता, उसे समझ करके फिर हमें इंटरेस्ट से आगे बढ़ना होगा। प्रॉपर्टी से संबंधित लिए गए निर्णय के कारण परिवार के लोगों में असंतोष रहेगा। किसी भी प्रकार के बड़े लेन देन में एक दूसरे के साथ पारदर्शिता बनाए रखनी होगी। अभी वातावरण भले ही आपको तनावपूर्ण लग रहा है, लेकिन समस्या तुरंत सुलझ परिवार के लोगों का साथ मिलेगा। मनमर्जी के अनुसार आप काम कर पाएंगे। खुद की गलतियों से कहीं ना कहीं आप सीख लेंगे और लोगों के विरोध को समझने की कोशिश भी करेंगे। जिम्मेदारियां उठाते समय दिल दिमाग दोनों में संतुलन बनाने की कोशिश करें। इस बात को समझे, काम की वजह से परिवार के लोगों से दूर रहना पड़ेगा। अकेलापन बढ़ सकता है। अपनी क्षमता के बारे में जागरूकता आपको महसूस होगी। खुद में बहुत ज्यादा बदलाव करने की आपको कोशिश करेंगे। खुद की समस्याओं की चर्चा किसी के साथ करना संभव नहीं है।
अपने आप को प्रेरित करते रहे और यह समझे कि जो हमारे मन में चल रहा है वह कब तक सही होगा। देखिए, हो सकता है कि अभी आप कुछ पाना चाहते हो, कोई इच्छा हो आपकी जो भी पूरी नहीं हो रही हो, उसमें समय लग रहा है। तो समय इसलिए लग रहा है क्योंकि हो सकता है कि जो आपकी इच्छा हो उससे कई गुना बेटर आपको मिले, हो सकता हो उससे कई गुना अच्छा आपको मिले, है ना। यह भी हो सकता है कि जितना आपको मिल रहा है आप सोच रहे कि मैं उसी में कवर कर लूं, लेकिन अभी कर, लेकिन ईश्वर चाहता है कि थोड़ा सा रुक कर वो उससे बड़ा आपको दे। कहते हैं ना कि जब ईश्वर हमसे छोटी डॉल छीनता है तो बहुत बड़ा टेडी बियर हमें गिफ्ट के रूप में वो देता है। तो बस इसी तरीके से ईश्वर पर विश्वास रखते हुए हमें जीवन के जीने की कला को सीखना है कि ईश्वर जब देंगे समय के अनुसार हमें दे देंगे, लेकिन फिलहाल हमारी मेहनत में कोई कमी नहीं आनी चाहिए, हमारी सोच में नेगेटिविटी नहीं आनी चाहिए। हमारी सोच को हमें ऐसा बनाना है कि हमारी सोच हमेशा पॉजिटिव रहे, हमेशा हम जीवन में आगे बढ़े, दूसरों को भी आगे बढ़ाने की सीख देते रहे। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों, पसंद आई हो प्लीज लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता।